इसको लेके पछता रहे हैं हम लोग। क्लच पैड बैठ जा रहा था अपने आप। हाँ, बोल रहे थे सिलेंडर क्या लीक कर रहा है नीचे से।
अच्छा अच्छा, ये वाला चीज आपको अर्टिगा में मिसिंग मिलता है। अर्टिगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं Rahul Mishra and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में एक ऐसे कार को लेके आया हूं जो गुमनाम हो गया मार्केट में, जब से लॉन्च हुआ अभी तक मतलब इसका कोई नाम नहीं हुआ, एकदम से गुमनाम हो गया। हालांकि अभी भी ये डिसकंटिन्यू नहीं है, मैं आपको बता दूं इसके बेस मॉडल का प्राइस सोलह लाख रुपए है और टॉप एंड वेरिएंट लगभग उन्नीस लाख रुपए के आसपास आता है। मैं बात कर रहा हूं mahindra की तरफ से आने वाली वेल के नाम से बेचने वाला है Mahindra marazzo, और आज के इस कार के ऑनर है हमारे साथ जुड़े हुए mister Hrithik Gupta ji. Welcome to our channel.
अच्छा, एकदम बढ़िया सर।
कैसे हैं भाई? तो भाई Marazzo मतलब एक ऐसा कार है जो सड़कों पे बहुत कम दिखता है। सबसे पहले बताइए क्या कारण था, आपने क्यों इस कार को चूज किया?
सर मेरे पापा गए थे Showroom पे, पहले ट्यूब ही लेने गए थे।
अच्छा
हम लोग का फर्स्ट गाड़ी वही अभी लिए हम लोग, ट्यूब ही लेने वाले थे तो इसके बगल में ये था Marazzo, तो ट्यूब ही छोड़ गया, पापा इसको सेलेक्ट कर लिए।
अच्छा अच्छा अच्छा
अब हम लोगों को तो इतना पता नहीं था कि कैसा है कैसा नहीं है, चलेगा कैसा, ये सब हम लोगों को कुछ पता नहीं था।
अच्छा,
लेकिन लेने के बाद अभी हम लोग इसको लेके पछता रहे हैं हम लोग।
पछता रहे हैं। चलिए पूरा डिटेल में जानेंगे, वीडियो पूरा अंत तक देखिएगा, फुल नॉलेज आपको मिल जाएगा कि कार वर्थ it है कि नहीं है आज के डेट में। हालांकि लोग बहुत ज़्यादा कम ही इसको खरीदते हैं और शुरुआत में भी उतना ज़्यादा सेल नहीं इसका हुआ था, तो पूरा डिटेल में जानते हैं। तो भाई अब बताइए दर्शकों को कि कब आपने इस कार को परचेज किया?
सर इसको हम दो हज़ार उन्नीस में लिए थे।
अच्छा, दो हज़ार उन्नीस, यानी कि चार साल।
हाँ, अभी तक चार साल हो गया।
कैसा रहा अभी तक का एक्सपीरियंस?
अभी तक सर चल रहा है अच्छा से, लेकिन इसका अगर कोई पार्ट अगर ख़राब हो जाए तो Showroom में मिलना मुश्किल हो जाता है।
हम्म अच्छा,
सब बोलते हैं ऑर्डर दीजिए, एक हफ्ता बाद आएगा, दस दिन बाद आएगा, तब इसमें काम होगा।
मैं आपको बता देता हूँ, इस कार में आपको मिलता है वन पॉइंट फाइव लीटर का टर्बोचार्ज डीजल इंजन जो कि पावर देता है एक सौ इक्कीस बी एच पी का, और टॉर्क लगभग तीन सौ न्यूटन मीटर का मिल जाता है, जो कि अच्छा खासा है। उस समय दो हज़ार उन्नीस में ये कार ऑन रोड कितना पड़ा था आपको?
ऑन रोड सर साढ़े बारह से तेरह लाख पड़ गया था।
अच्छा, साढ़े बारह से तेरह लाख। तो ऋतिक भाई बताइए, ये कार बहुत ज़्यादा बड़ा है यार, हैवी एकदम कार है, वेल के नाम से वैसे बेचा जाता है, सेवन सीटर कार है, आपको इसका डिजाइन वगैरह कैसा लगता है?
जी सर।
बाकी
डिजाइन वगैरह सर बहुत अच्छा है इसका।
हाँ,
हाँ, लग्जरी कार है, अगर इसमें
लुक वाइज आपको, आप एकदम सेटिस्फाई हैं लुक से, खुश हैं?
लुक्स एकदम अच्छा है एकदम।
लोग क्या कहते हैं जब सड़क पर चलते हैं?
सड़क पे चलता है तो लोग, दो चार लोग ऐसे हैं हम जिसको देखे हैं कि गाड़ी को लोग देखते हैं।
हाँ अच्छा अच्छा, बाकी सीटिंग कंफर्ट वगैरह कैसा है?
हाँ,
सात लोग आराम से बैठ जाते हैं?
कंफर्ट वगैरह बहुत अच्छा है, स्पेस बहुत है इसमें।
अच्छा,
हाँ, इनोवा की तरह स्पेस है इसमें, स्पेस की कोई कमी नहीं है। सात की जगह आठ भी बैठा दे तो भी एकदम कंफर्ट से सब आराम से एडजस्ट हो जाते हैं।
थर्ड रो में अच्छा है स्पेस, बढ़िया है।
जी जी, एकदम बढ़िया है।
बाकी बिल्ड क्वालिटी को लेकर क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि भाई ये एम पी वी सेगमेंट की कार है और ये फाइव स्टार रेटिंग अचीव किया था ग्लोबल एनकैप में। बाकी बॉडी वगैरह का क्वालिटी आपको कैसा लगता है, डोर्स वगैरह का?
बॉडी वगैरह क्वालिटी थोड़ा लो है इसका, बॉडी उतना अच्छा नहीं है जितना इनोवा का है।
अच्छा अच्छा अच्छा,
हाँ, बॉडी इसका थोड़ा सा लो क्वालिटी का है।
मतलब खड़ंजे वगैरह पे इस टाइप के रोड पे नॉइज वगैरह करता है,
हाँ, अगर इस सब रोड पे चले तो हल्का सा मतलब लश लश टाइप का जो भी आवाज़ हल्का फुल्का आता है।
खटर पटर करते रहता है।
हाँ जी, हाँ, बेस मॉडल है।
तो ऋतिक भाई ये है Marazzo का एम टू जो कि बेस मॉडल है। तो बेस मॉडल लेने का क्या मतलब परस्पेक्टिव क्या था आपका बेस मॉडल का?
हम लोग के पास सर जब हम लोग लेने गए थे, हम लोग का फर्स्ट गाड़ी ये था, उतना बजट नहीं था कि हम लोग इससे थोड़ा टॉप मॉडल ले सकें, इसीलिए हम लोग को ये पसंद आया।
अच्छा अच्छा,
बेस मॉडल हम लोग के रेंज में था कि हम लोग ले सके इसको।
तो बेस मॉडल में फीचर तो उतना ज़्यादा नहीं मिलते हैं मेरे हिसाब से।
उतना नहीं मिला, पावर विंडो मिला, बाकी और भी जो है।
अच्छा, म्यूजिक सिस्टम वगैरह इन्वॉल्व मिला था कि नहीं?
नहीं, म्यूजिक सिस्टम नहीं मिला था। एडजस्टेबल ये हैंडल था इसका, स्टीयरिंग एडजस्टेबल है, नीचे ऊपर कर सकते हैं इसको हम।
अच्छा अच्छा, तो बाहर से आपने आफ्टर मार्केट क्या क्या चीज़ इसमें लगवाया एड ऑन?
बाहर से टोटल इंटीरियर बाहर से हम करवाए हैं,
म्यूजिक सिस्टम आपने लगवाया है, उसके बाद ये पीछे में गार्ड लगवाए हैं, क्रोम वगैरह काफ़ी कुछ लगवाए हैं।
म्यूजिक सिस्टम लगवाए हैं और ये पीछे का गार्ड लगवाए हैं, जो साइड का क्रोम हैंडल का जो है सब क्रोम वगैरह।
ये रूफ रेल पहले से कंपनी फिटेड था या फिर?
हाँ, नहीं नहीं, हम लगवाए हैं इसको।
अच्छा, ये भी पार्ट ऑफ एसेसरीज है।
हाँ, ये भी लगवाए हैं सर।
सारा आपने mahindra में लगवाया था?
नहीं नहीं, बाहर।
अच्छा, बाहर लगवाए थे।
हाँ,
चलिए सही है। कैमरा वगैरह भी आपने लगवाया क्या?
कैमरा भी लगवाए थे हम।
रिवर्स पार्किंग कैमरा भी सही है।
हाँ,
तो दोस्तों ये है इस कार का इंजन, और इंजन हेड अभी खोलते हैं। भाई ये जो इसका हुड है ना, इंजन हुड बहुत ज़्यादा हैवी है। No doubt five star rating car है तो हैवी तो रहेगा ही। चार साल में आप देख सकते हैं इंजन का हालत। और पंद्रह सौ सी का इंजन है तो उतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा मतलब कंपार्टमेंट है, ठीक है। बाकी भाई माइलेज आप कितना इससे पाते हैं?
माइलेज एसी से हम साढ़े बारह से तेरह, नॉन एसी साढ़े तेरह चौदह।
साढ़े बारह से तेरह। अच्छा, जनरली लोग वही एसी चला के ही चलते हैं, तो बारह तेरह का माइलेज आपको मिल जाता है।
हाँ हाँ, एसी चला के ही लगभग चलते हैं। हाँ हाँ, आराम से।
ठीक है, सेवन सीटर के हिसाब से, डीजल के हिसाब से उतना ज़्यादा बढ़िया भी नहीं कहा जाएगा क्योंकि यार पंद्रह सौ सी का इंजन है तो थोड़ा सा और बेहतर माइलेज कर सकता था। यहीं पर अर्टिगा जो डीजल आता था अच्छा खासा माइलेज दे देता था, लगभग अट्ठारह से बीस का माइलेज दे देता था, लेकिन ये वाला थोड़ा सा इसमें डिसएडवांटेज है।
हाँ, थोड़ा इसमें यही एवरेज का थोड़ा इसमें कमी है।
बाकी भाई आ, सर्विस कॉस्ट वगैरह के लिए क्या कहना चाहेंगे?
सर्विस वगैरह सब सही है इसका।
हम्म मतलब कितने किलोमीटर पे सर्विसिंग होता है इसका?
हाँ, वही बीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच।
अच्छा, बीस से तीस हज़ार, बहुत लंबा ये तो।
हाँ, बीस हज़ार। हाँ, पहला हम दस हज़ार पे करवाए थे, उसके बाद बीस, उसके बाद चालीस।
बीस से तीस नहीं मेरे हिसाब से। हाँ,
हाँ,
अच्छा अच्छा, पहला सर्विसिंग दस हज़ार पे था, उसके बाद बीस हज़ार पे, फिर डायरेक्ट चालीस, बहुत ज़्यादा गैपिंग है।
दस पे, दूसरा बीस पे था, उसके बाद डायरेक्ट चालीस पे। हाँ,
कितना सर्विस कॉस्ट कितना आया था आपका?
वही पैंतीस सौ से चार हज़ार आता है।
पैंतीस सौ से चार हज़ार।
हाँ,
तो सर्विस कॉस्ट तो बढ़िया है, उतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, महंगा नहीं है, ठीक है, जनरली इतना आता ही है।
उतना लगभग सबका ही आता है। हाँ,
बाकी वहाँ पे सर्विसिंग जब कराने आप गए थे तो कैसा था रिस्पॉन्स वहाँ पे कंपनी वालों का?
रिस्पॉन्स अच्छा है, जैसे वहाँ जाते हैं तो सब लोग जो भी, हाँ, कारीगर वगैरह रहते हैं, तुरंत आ जाते हैं सर्विस के लिए, क्या सर क्या दिक्कत है ये वो सब, मतलब कंपनी में बहुत अच्छा सर्विस मिलता है, कोई दिक्कत।
काम ठीक ठाक करते हैं? तो कितना हज़ार किलोमीटर आपका चल चुका है गाड़ी?
अभी तक forty one thousand.
Forty one thousand, यानी कि आप तीसरा सर्विसिंग करा चुके हैं।
हाँ, तीसरा हो चुका है।
अच्छा, तो फोर्टी वन थाउजेंड वाला जो सर्विसिंग आप फोर्टी वाला जो करवाए थे सर्विसिंग, उसका कॉस्ट कितना आया था?
हाँ जी, उसका मेरा थोड़ा चार हज़ार उसका आया था, प्लस ऊपर से हम और भी काम करवाए थे उसका, जैसे ब्रेक पैड हो गया और ये ये क्लच प्लेट में थोड़ा दिक्कत था, वो सब करवाए थे।
अच्छा अच्छा, क्लच प्लेट में भी दिक्कत आ गया था।
हाँ, एक बार क्लच प्लेट इसका हम बदलवा चुके हैं।
अच्छा, ऑलरेडी बदलवा चुके हैं।
हाँ,
क्या मतलब, क्या उन्होंने क्या कारण बताया कि मतलब जलने का क्या था?
वो क्लच नहीं, क्लच पैड बैठ जा रहा था अपने आप। हाँ, बोल रहे थे सिलेंडर क्या लीक कर रहा है नीचे से, इसी की वजह से वो बैठ जा रहा है ऑटोमेटिक, इसीलिए क्लच प्लेट जल गया।
अच्छा अच्छा, तो क्या वारंटी में कवर किया क्या कि नहीं?
नहीं, वारंटी में नहीं था।
अच्छा, उसमें नहीं कवर किया।
नहीं, अलग से चार्ज मेरा लगा था ट्वेंटी टू थाउजेंड।
अच्छा, ट्वेंटी टू थाउजेंड, बहुत ज़्यादा यार।
हाँ, टोटल सर्विस वगैरह सब लेके।
सर्विस वगैरह लेके सब कुछ बाईस हज़ार रुपया, मतलब तीसरा सर्विसिंग आपका काफ़ी महंगा पड़ा।
हाँ हाँ हाँ,
चलिए सही है। बाकी ओवरऑल एक्सपीरियंस अभी तक का कैसा है आपका इस गाड़ी के साथ?
अभी तक का ठीक ही है, ठीक है अभी।
क्या लोगों को रिकमेंड करेंगे गाड़ी लेने के लिए आज के डेट में, जब मतलब तमाम गाड़ियां आ रहा है, एक्सल सिक्स आ गया है, अर्टिगा आ गया है, अभी हाल फिलहाल में टोयोटा रोमियन भी निकाला है।
हाँ, ये गाड़ी अगर कोई ना ले तो ही अच्छा है।
अच्छा, नहीं लेने लायक है आपके हिसाब से?
हाँ, नहीं लेने लायक है,
क्या कारण क्या बताएंगे कस्टमर को?
क्योंकि इसका बॉडी पूरा हल्का है एकदम।
अच्छा,
बॉडी हल्का है, इसका पिकअप तो बहुत बढ़िया है, लेकिन बॉडी हल्का है, अगर थोड़ा खड़ंजे पे चले तो बॉडी से आवाज़ आता है, चर चर टाइप का ऐसे आवाज़ आता है।
हम्म,
इसी की वजह से हम बोलेंगे नहीं लेने के लिए इसको। कोई पार्ट इसका अगर ख़राब हो जाए तो मिलना मुश्किल हो जाता है।
चलिए सही है। और कोई ऑप्शन लेके चल रहे थे क्या उस समय, मतलब आप और
नहीं, वही ट्यूब ही का ऑप्शन था हम लोग के पास।
अर्टिगा वगैरह आपने नहीं देखा था मार्केट में? बहुत ज़्यादा अर्टिगा मतलब ऐसे ही डिमांड था, मारुति सुजुकी पे ट्रस्ट वगैरह नहीं था क्या कुछ?
नहीं नहीं, मारुति पे हम लोग नहीं गए।
अच्छा, मतलब डायरेक्ट आपने टी यू वी पहले देखा था और टी यू वी देखने के बाद
हाँ, डायरेक्ट हाँ ट्यूब ही देखे थे, उससे ये ट्यूब के बगल में ये था, वो ना पसंद करी, इसको पसंद कर लिए हम लोग, तुरंत इसको ले लिए हम लोग।
और तुरंत खरीद लिए। चलिए बढ़िया है। बाकी अगर मान लीजिए सपोज that इस कार को आप बेचते हैं आज के डेट में, तो बेच के कौन सा गाड़ी खरीदेंगे आप?
हाँ, बेचने के बाद अर्टिगा लेंगे।
अच्छा, आप अर्टिगा ही लेंगे।
हाँ,
क्या कारण है अर्टिगा को लेने का, थोड़ा दर्शकों को बताइए।
क्योंकि उसका उसका सर हम तो यूज नहीं किए हैं उस कार को, लेकिन दो चार लोगों से हम पूछे हैं, उसका ये रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, रिव्यू उसका अच्छा है।
हम्म, अच्छा, बाकी बिल्ड क्वालिटी को लेके नहीं सवाल आएगा कहीं, जैसे फाइव स्टार रेटिंग वाला आप कार ले रहे थे, फिर सडन आप शिफ्ट हो रहे हैं ऐसे कंपनी पे जो कि बिल्ड क्वालिटी पे ज़्यादा फोकस नहीं करता, बस वही रिलायबिलिटी माइलेज वगैरह पे फोकस करता है।
हाँ हाँ सर, हम उसी से सर्टिफाइस रहेंगे अर्टिगा से।
सेटिस्फाई है?
हाँ,
चलिए, अभी इस, इसको सेल कर रहे हैं क्या आप?
इसको हम सेल करेंगे,
इस गाड़ी का डील कर सकते हैं अगर गोरखपुर या फिर गोरखपुर के आसपास किसी भी शहर से आप बिलोंग करते हैं तो। बाकी कोई इस कार में भी प्रॉब्लम अभी
बाकी कोई नहीं, अभी कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं था।
क्लच प्लेट के अलावा कोई मेजर फॉल्ट नहीं था इसमें? लॉन्ग ट्रिप आपने कितना कवर किया, मतलब लंबे सफर पे कितना किलोमीटर तक आप गए इससे?
नौ सौ साढ़े नौ सौ।
नौ सौ साढ़े नौ सौ।
हाँ,
उस दौरान कैसा था मतलब इसका?
बहुत अच्छा था, इसका सर्विस भी ज़्यादा था उस टाइम, सत्रह का दिया था।
अच्छा अच्छा, सत्रह का माइलेज दिया था
हाँ, सत्रह का माइलेज दिया था एसी से।
एसी के साथ, बहुत बढ़िया।
हाँ, एसी के साथ।
कितने लोग थे गाड़ी में उस समय?
छः लोग।
अच्छा, छह लोग, मतलब लगभग लगभग फुली लोडेड था।
हाँ,
चलिए बाकी अभी देखते हैं अंदर इंटीरियर में कैसा है कंडीशन चार साल के बाद और क्या क्या फीचर ऑफर करता था, सब कुछ देखते हैं। तो भाइयों ये है Mahindra marazzo का एम टू वाला जो बेस मॉडल ना, उसमें कुछ इस तरीके का की मिलता है, सेम टू सेम आज भी यही वाला की चल रहा है। और बाकी भाई इसमें सेंटर लॉक नहीं आता, तो इन्होंने आफ्टर मार्केट ये वाला टी टी वाला लगवाया है। अभी यहाँ पे खोलने के बाद यहाँ पे डोर मतलब हैवी है, नो डाउट डोर बहुत ज़्यादा हैवी है, आप देख सकते हैं कुछ इस एंगल से देखिए बहुत ज़्यादा हैवी है। अगर फाइबर और इसका पूरा एरिया देखा जाए तो देख सकते हैं आप लगभग लगभग एक यहाँ तक मतलब कवर कर रहा है, बहुत ब्रॉड लग रहा है। बाकी यहाँ पे डोर में ही आपको पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं जो कि नॉर्मल है, और यहाँ पे डोर ओपनर वगैरह मिल जाता है। अंदर की बात करें तो यहाँ पे एक इको वाला सिस्टम है जिससे थोड़ा माइलेज वाला इंक्रीज होता है, तो इस बटन को अगर आप प्रेस किए रहेंगे एक्टिव रह गया तो। बाकी यहाँ पे हेडलाइट के कंट्रोल मिल जाता है। सीट हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलता है, सीट वही वाला नॉर्मल वाला सीट मिलता है। बात करें इंस्ट्रूमेंट कंसोल का तो इंस्ट्रूमेंट कंसोल सेमी डिजिटल मिलता है, बीच में आपको एम I D display मिलता है, एक तरफ आपको मिलता है टेकोमीटर, एक तरफ मिलता है स्पीडोमीटर। और टॉप स्पीड इस कार का है एक सौ अस्सी किलोमीटर। बाकी यहाँ पे ए सी के कंट्रोल मिल जाते हैं, मैनुअल ए सी है, लेकिन ओवरऑल डिजाइन वगैरह ठीक लगता है। इसका बटन्स का जो क्वालिटी है अच्छा है as compare to Maruti Suzuki वगैरह, उसमें थोड़ा नॉब अलग टाइप का देता है, बेकार सा लगता है। बाकी यहाँ पे आफ्टर मार्केट इन्होंने म्यूजिक सिस्टम इंस्टॉल किया है, कुछ इस तरीके का है। गियर नॉब का प्लेसमेंट बहुत अजीब जगह है यार, समझ में नहीं आता क्यों यहाँ पे किया हुआ है, और थोड़ा सा एकदम डिफरेंट लगता है गियर नॉब। बाकी ये वाला आप देख सकते हैं, ये पर्टिकुलर एरिया जो दिख रहे हैं ये इसका हैंड ब्रेक है भाई, और एकदम मतलब डिफरेंट फीलिंग देता है, वही जहाज वाला फीलिंग देता है। हैंड ब्रेक आपको ऐसे करके प्रेस करके लगाना है और ऐसे करके रिलीज हो जाएगा, तो बढ़िया लगता है, थोड़ा सा यूनिक टच देता है। और ये वाला मैं बात कर रहा था गियर नॉब का, तो एकदम मतलब सेपरेट एरिया दे दिया गियर नॉब का, जो थोड़ा सा गियर शिफ्टिंग वगैरह भी मुझे पर्सनली उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं लगा इसका। हो सकता है एक टाइम पीरियड के बाद थोड़ा ख़राब हुआ हो या फिर कुछ और कारण हो, जो भी हो। बाकी यहाँ पे कुछ स्पेस मिल जाता है आपको रखने के लिए, बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट एक मिल रहा है नीचे। बाकी ओवरऑल ये है डैशबोर्ड का एरिया। डैशबोर्ड एरिया बहुत ज़्यादा ब्रॉड, बहुत ज़्यादा बड़ा है, काफ़ी देख सकते हैं यहाँ से लगभग लगभग दो फीट के आसपास का है यार, बहुत ज़्यादा बड़ा है। यहाँ पे कुछ रखने के लिए स्पेस है। ग्लव बॉक्स ये है आपका, ग्लव बॉक्स उतना बड़ा नहीं है, ठीक ठाक है। बाकी डैशबोर्ड का डिजाइन अच्छा लगता है, सिंपल में रखा हुआ कंपनी ने, बढ़िया लगता है। यहाँ पे आपको छोटा छोटा ग्लास भी मिल जाता है, क्यूब ग्लास मिल जाता है, बढ़िया लगता है, अभी यूनिक टच देता है। अब चलते हैं सेंटर रो में कैसा है। ये सेंटर वाला रो बात करें यहाँ पे तो आपको विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं डोर पे, और सेम डोर यार मिलता है, काफी हैवी फील कराता है। हालांकि ट्रैक्चर थोड़ा सा मतलब डिफरेंट टाइप का है और इसमें मतलब वही है, गंदगी आया था एक टाइम पीरियड के बाद। बाकी सीटिंग कंफर्ट वगैरह बढ़िया है, और इसको आप थोड़ा सा रिक्लाइन भी कर सकते हैं, मैक्सिमम रिक्लाइन इतना कर सकते हैं। तो लॉन्ग ट्रिप पे बहुत ज़्यादा अच्छा आपका जर्नी होने वाला है। अंदर में काफ़ी ज़्यादा बड़ा लगता है कार यार, बाहर से भी बड़ा है और अंदर में काफ़ी स्पेसियस लगता है, क्योंकि यहाँ पे ब्लैक एंड बीच का कॉम्बिनेशन दिया, बहुत ज़्यादा प्रीमियम एडवांस लगता है। सबसे बढ़िया पॉइंट देखिए, यहाँ पे आपको रूफ में ए सी मिल जाता है एकदम सेम इनोवा की तरह। ये वाला चीज़ आपको अर्टिगा में मिसिंग मिलता है। अर्टिगा में कुछ इस तरीके का एयरवेंट वगैरह मिलता है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे प्रॉपर ए सी मिलता है जो कि पूरा एकदम कूल करके रखता है। और ये वाला सेंटर वाला फीलिंग है ना, एकदम नेक्स्ट लेवल का फीलिंग है यार। यहाँ पे देखिए ये आपका ए सी का कंट्रोल है और यहाँ पे एल ई डी लाइट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रीमियम लगता है। एकदम ऐसा फील होता है कि आप एकदम एरोप्लेन में बैठे हुए हैं और बढ़िया लगता है। देखिए फ्रंट में मैंने कवर नहीं कर पाया, फ्रंट में भी आपको ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए आर्मरेस्ट मिल जा रहा है बेस मॉडल से, बढ़िया बात है। बाकी ये सिक्सटी और फोर्टी स्प्लिट वाला सिस्टम है, यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट नहीं मिल रहा है इसमें। अब चलते हैं थर्ड रो में, थर्ड रो को दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों थर्ड रो में एंट्री करना बहुत ज़्यादा ईजी है। यहाँ पे ये लीवर दिया गया ना, इसको इस तरीके से पुल करेंगे आप, ये ऐसे वन टच पुल करेंगे, पूरा एकदम सीट आपका आ जाएगा आगे की तरफ और पीछे पूरा स्पेस मिल जाएगा आपको जाने के लिए। सीटिंग कंफर्ट ओवरऑल ठीक है यार। थर्ड रो फॉर्च्यूनर हो, इंडेवर हो या फिर इनोवा हो, कोई भी गाड़ी हो, थर्ड रो में उतना आपको कंफर्ट नहीं मिलता है। थर्ड रो वही पाँच फुट आठ इंच वाले हाइट के लिए बना हुआ था। बाकी ओवरऑल ठीक है यार। लॉन्ग ट्रिप पे तो थर्ड रो में मतलब लंबे लोग नहीं बैठ पाएंगे, बच्चों के लिए स्पेशली रहता है, बढ़िया है। सीट क्वालिटी वगैरह, सीट कुशनिंग वगैरह अच्छा लगता है। और ये जो ए सी वाले वेंट है ना, पीछे तक है पूरे, देख सकते हैं आप, बहुत बढ़िया फिनिशिंग में पूरा पीछे तक है। तो थर्ड रो पैसेंजर्स को भी कोई दिक्कत नहीं होगा, घुटन नहीं फील होगा, क्योंकि यहाँ पे ग्लास एरिया भी अच्छा खासा मिल जाता है आपको। थर्ड रो मतलब होने के बाद भी, स्टैंड करने के बाद भी कितना ज़्यादा स्पेस बनता है यहाँ पे बूट में। इसके बूट को देखते हैं तो भाई कुछ इतना स्पेस मिलता है आपको, जो कि ओवरऑल ठीक है। छोटे मोटे बैग आप इसमें इजीली रख सकते हैं, उतना तो बड़ा तो नहीं है, लेकिन वही अर्टिगा से थोड़ा बहुत नौ दस का अंतर है। अर्टिगा में थोड़ा सा ज़्यादा है, इसमें थोड़ा सा कम है मुझे लगता है। बाकी ओवरऑल ठीक है। सीट आप इसको भी फोल्ड कर सकते हैं, इसको ऐसे पुल करेंगे तो ये वाला सीट भी फोल्ड हो जाएगा और स्पेस और ज़्यादा मिल जाएगा आपको बूट में, तो इजीली आप और भी सामान रख सकते हैं, बढ़िया है। तो ऋतिक भाई, इस कार में आपने ये वाला कलर क्यों चूज किया, क्योंकि जनरली लोग व्हाइट कलर ही चूज करते हैं।
जी सर। सर इसका जो वाइट था एकदम जो क्रेटा और इनोवा की तरह वाइट नहीं था इसका, हाँ कुछ मिल्की टाइप का था, हाँ पूरा ग्लेज नहीं था उसमें, इसीलिए फिर हम लोग वाइट को छोड़ के ये सिल्वर ले लिए।
अच्छा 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 अच्छा। चलिए भाई, अब बताइए इस कार के बारे में दो अच्छा चीज़ बताइए और दो बुरा चीज़ बताइए मुझे और दर्शकों को भी।
सर पिकअप पिकअप इसका बहुत अच्छा है और बैठने में पूरा कंफर्ट है इसमें, और इसका हाँ पूरा बढ़िया है इसका।
अच्छा, पिकअप और बैठने का बढ़िया है।
ये है
चलिए ठीक है, दो अच्छा ही हो गया। अब दो बुराई बताइए कि क्या बुरा इसमें आपको लगा।
बुराई इसका बॉडी पूरा हल्का है और खड़ंजा पे जब चलता है तो पूरा ये आवाज़ करता है चर चर टाइप का।
हम्म
हाँ और कुछ नहीं है, बाकी सब ठीक है।
अच्छा, और कुछ?
माइलेज थोड़ा कम है इसका, माइलेज कम है,
माइलेज कम लगता है। हाँ वही बारह तेरह का माइलेज बहुत ज़्यादा कम है यार, पंद्रह सौ सी के हिसाब से बहुत ज़्यादा कम है,
हाँ कम से कम पंद्रह सोलह सत्रह तक देना चाहिए इसको।
सही बात है। तो भाई ये था ओवरऑल पूरा वीडियो और पूरा एक्सपीरियंस था। चार साल का एक्सपीरियंस ऋतिक भाई का था और ये कार अभी बहुत जल्द सेल भी करने वाले हैं। तो भाई आप इनसे संपर्क कर सकते हैं और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much Hrithik भाई।
Thank you sir.